हेलो फ्रेंट्स मैं हूं तरुन पाल और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल एसे में बहुत-बहुत सावत करता हूं फ्रेंट्स आज सुबा जेल परी 2020 का जो नोटिफिकेशन है वो देनेक बासकर पेपर में आ चुका था और अभी दिन में पीवी ने भी अपनी व्लूड करती है आज हम उसी के बारे में चर्षा करेंगे जो मेरे लास्च वीडियो ती वह दो हज आ अठारा chyba की टी हमने उसके बारे में डिसक् натथा आई आज हम 2020 डिसक्ष करते हैं कि आा इसमें आपके किडिने का मातनेंसन हैं और आप में 2018 से 2020 में बात्वा है उसके ब प्रिक्षा स्चालें इसकी अंटियम डेट है वो है 10.08.2020 तो फ्रेंट्स लास्ट डेट का बिल्कुल भी डेट वेट मत कीजेगा कि लास्ट डेट में बहुत बार यह होता है कि आपका सर्वर डाउन होता है और आप उसको फॉर्म ने भर पाते हैं तो 37 तारिक डेट है आज सही आप फॉर्म भरना चालू कर दीजे इसकी लिंक भी एक्टिव हो चुकी होगी अभी तक और जो इसमें संसोदन है वो 27 तारिक से चालू हो जाएगा जिसे आज सही अगर आपके एक्जाम फॉर्म में कुछ तूटी होती है या आपको करेक्शन कराना है तो वो संसोदन आज से चालू हो जाएगा जो आपके 15 तारिक तक आपका संसोदन का चलेगा तो यह हमने डिसकस कर लिया कि जो इसमें डेट्स हैं वो क्या-क्या है आपके एक्जाम फॉर्म भरने की ठीक है और जो आपका सुल्क रहेगा अनाराक्षित विद्यारतियों के लिए वो 500 रुपए रहेगा और जो अनुसिसित जाती जन जाती पिशड़ावार निशक्त जन विद्यारतियों के लिए यह 500 रुपए रहेगा सीधी भरती बैंक लोग कोई शुल्क नहीं रहेगा और यह सिर्फ मूल निवासियों के लिए है जो ड़ाई सो रुपे है अगर आप मध्यप्रदेश के मूल निवासि नहीं है तो वह आपको 500 सी चार देना पड़ेगा और यहां हम बात करें कि जो आपकी परिक्षा की दिनांग रहेगी वो कब से कब तक है तो परिक्षा की दिनांग आप सभी की तीन तारिक से लेके 10 नवंबर तक आपकी परिक्षा संपन होगी जो पालियों में होगी प्रतम पाली का जो आपकी रिपोर्टिंग टाइम है वो जो दूसरा आपका जो सेशन है वो बारा से एक के लिए आपकी रिपोर्टिंग टाइम है और जो आपका एक्जाम टाइमिंग है वो दो से पांच तक कराएगा और फ्रेंट्स यह आप टिपनी जो देख रहे हैं टिपनी का जो फस्ट पॉइंट आप सब यहां देख रहे है कि यह अभियारती का आधार पंजिन अनिवार है तो जिसने भी पहले पीबी में आपका अपने एक्जाम दिया होगा उसका पंजिन पहले से ही होगा अगर नहीं है तो आपका पहले पंजिन होगा उसके बाद आपका फॉर्म आगे फॉरवर्ड होगा फॉर्म भरने के लि आपकी विकेंसी हैं वो कितनी है और इसका वेतन कितना है यहां पर आपकी बात करूं कि जो आपका वेतन मान रहेगा वो रहेगा पांच आप दोसों से लेके 20,000 तक प्लस 1900 ग्रेट पर ठीके फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स मैं बात करूं जैसा कि आपने देखा कि जो इसकी सीधी भरती है वो है कुल्योग 56 है और सारे देख माबदन की बात करूं फ्रेंट्स तो पुर्षों के लिए जो उचाई है 165 cm है और उनका जो सीना है वो 83 cm है बिना फुला और फुलाने के बाद यह 5 cm इंक्रीज होना चाहिए तो 188 होना चाहिए आपका सीना और महिलाओं के लिए जो पिछली बार सरकार ने कहा था कि जो उनकी उचाई है वो उसमें कुछ कटोदी करेगी उसको कम करेगी लेकिन यहां आप देख सक रहे हैं कि उसमें हाइट में उनने कोई registration नहीं दिया है 158 है जो 2018 की रूल बुक के अनुसार था वही इसमें भी कोई changes नहीं किये और तो हम अब आगे चलते हैं जो यह आप देख रहे हैं आरक्षण अनुसरी जन जाती के लिए 20 प्रतिशता आरक्षण है अनुसरी जाती के लिए 16 प्रतिशत का है और अन्य पिछरा वर के लिए 27 प है इसमें और आगे हाँ आपकी जो आयू है पुर्स की सामन्य अनारक्षण की न्यूंतम आयू 18 और अधिक्तम 33 है जो पहले 28 थी उनने बढ़ा कर आप 33 कर दी है और महिलाओं के लिए 18 से 33 प्लस 5 वह आपकी 38 हो जाएगी तो ठीक है फ्रेंट्स यह आपकी आई की बात हो आयू की और इसके बारे में मैं आपसे पहले डिसकस कर चुगा था कि जो इसकी शारिक प्रणाली टेस्ट रहेगा वो कह रहेगा एक बार और अपन डिसकस कर लेता है जो नए लोग है उनको भी क्लियर हो जाएगा जो आपकी दू चीज़ें इसमें आप पहला है आपका 800 म जूड़ जो पूरुश्वर के झायर है वो भाई मिनिक का समय है जो महिला प्रेरी है उनके लिए चार मिनिट का समय रहेगा और जो भूत पूर्चैनिक वान होम गाइवे उनके लिए ट्री मिनिट 15 सेकंड हो समय रहेगा ठीक हैओ फ्रेंट्स मैं एक बार और बता गोला फिट तक फिकना रहेगा जिसका वेट 16 kg 4 kg रहेगा और जो भूत-पूर सैनिक है उनके लिए वह 15 फिट तक फिकना पड़ेगा जिसका वजन 7.26C रहेगा मेल के लिए रहेगा ठीक है अगर और बाकी यह जो फिजिकल से रिलेटेड है जैसे कि कोई दोड नहीं करता है तो उसको गोल फेकने नहीं दिया जाएगा अगर वह गोलफक कॉलिफाइब करता तो फिर उसका आगे टेस्व ही रोघ दिया जाएगा ठीक है और आगे इसमें और बात होता है तो आप इसका screenshot ले सकते हैं आपकी जानकारी के लिए अगर आप चाहें तो मैं इसका एक जो rule है इसके उपर description में वीडियो बना सकता हूँ गर आप comment box में बताएंगे तो मैं इसके उपर एक पूरा एक संशित वीडियो बनाऊगा जिसमें आपको normalization का पूरा समझा दिया जाएगा ठीक है और हम बात करें हैं जो online केंदर हैं कौन-कौन से एक बार बात कर लेते हैं बोपाल, इंदौर, जबलपूर, क्वालियर, उचेन, नीमच, रतलाम, मंसौर, सागर, सतना, खंडवा, गुना, दमो, सीधी, छिंदवाड़ा और बालागाट तो फ्रेंट्स इन 16 केंदरों में परिक्षा होनी है जो भी आपके सबसे नगजीद हो या आप किसी भी जिले में हो इन में से तो आप वहाँ एक्जाम दीजे क्योंकि अभी lockdown का समय है अगर आप समय भी अगर lockdown रहता है या lockdown की स्थिती रहती है तो आप अपने नेरिस्टी जो center है उसको चुनिए फ्रेंट्स ठीक है तो ये जानकरी है ही समाब तो फ्रेंट्स I hope so मेरे द्वारत दी गई जानकरी आप सभी को समझ में आयो अगर आप कुछ भी doubt रता है तो आप हमें comment कीजिए वीडियो को लाइक करना ना भूले चैनल को subscribe करें अगर आप चैनल पर नए है तो subscribe कीजिए और आप अपने जितना हो सके कि अपने फ्रेंड से शेर कीजिए यह डीटेल अगर आपको अच्छी लगी हो तो और फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को पता है और जो इस वीडियो में नहीं हैं मैं आप सभी को बता दूं कि कि ACI के द्वारा इसलिए बननाहाफ मन से ओनलाइन कोर्स प्रोवाइट किया जा रहा है जो आपका जेल प्रेरी और MP पुलिस से रिलेटेड है अगर आप वो कोर्स जोइन करना चाहते हैं तो जो डिस्क्रिप्शन में हमारे नंबर्स हैं और जो डिस्प्ले पे नंबर आ रह देन मंस हैं तो बिल्कुल देरी ना कीजिए क्योंकि ब्लॉगडाउन में और इतनी समस्या हो वही है और आभी और फ्लाइंग क्लासेश चालू ना पॉसिबल नहीं है जिससे आपकी से जी बन रही है बोपाल में भी लॉगडाउन चल रहा है तो आप सभी बिल्कुल देर